जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव। आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब परिवार फेसबुक पेज पे। वंश की वृद्धि अगर रुक गई हो, वंश वृद्धि रुकने के अनेक कारण बनते हैं। जन्म कुंडली में कोई दोष हो, पंचम स्थान पे, पंचम भाव पे किसी क्रूर ग्रह की दृष्टि हो या जिससे कि संतान प्राप्ति में बाधा हो रही होती है, साथ ही कुल का दोष होता है। अनेक प्रकार के ऐसे कार्य होते हैं जो पूर्वजों द्वारा अगर कर दिए गए हों, स्वयं के द्वारा भी अगर कोई दोष उपस्थित हो, तो सब कुछ होते हुए भी संतान प्राप्ति में बहुत दिक्कत होता है। मेडिकली आदमी हो सकता है सही हो, लेकिन यहाँ जो है संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है। ऐसी स्थिति में हमें भगवान महादेव के साथ साथ भगवती जगदम्बा की शरणागति लेनी चाहिए। अगर गर्भ में संतान आने के पश्चात, गर्भ आने, गर्भ ठहरने के पश्चात अगर किसी प्रकार का कष्ट विपत्ति आ जाता है, गर्भ जो है गर्भपात हो जाता है, किसी प्रकार से गर्भ ठहर नहीं पाता, रुक नहीं पाता, उन सभी में भी आज जिस विधान को बता रहे हैं उसका प्रयोग किया जा सकता है। पूरे विधि विधान को करना चाहिए, एकदम समर्पण के साथ करना चाहिए। और आप इस विधि को कर रहे हैं इसके विषय में आप अगर पति हैं तो अपनी पत्नी के सिवाय और पत्नी है तो अपने पति के सिवाय और किसी को जानकारी में नहीं होना चाहिए। हाँ, आपकी कोई गुरु हो, मार्गदर्शक हो, इसके विषय में चर्चा करना चाहें तो आप उनसे पूछ सकते हैं, चर्चा कर सकते हैं, लेकिन अन्य किसी भी व्यक्ति को इसके विषय में नहीं बताना या बताना चाहिए, ना पूछना चाहिए। यह कवच जो है इसके विषय में कहा गया है, ये भगवान सूर्य नारायण के द्वारा यह कवच दिया गया है। इस कवच का नाम ही है वंश कवचम, वंश वृद्धि दुर्गा कवचम, वंश कवचम। तो इसमें आपको इसका पीडीएफ सबसे पहले मिल जाएगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा पीडीएफ का, उसे डाउनलोड कर लीजिए। मूल कवच का पाठ करना है, जो पहले का पूरा आ, आगे का जो पूरा विधान दिया गया है और जो फलश्रुति है वह केवल पहली बार और अंतिम बार करना चाहिए। मूल कवच का पाठ अधिक बार करना चाहिए। सर्वप्रथम इसको सिद्ध कर लेना चाहिए। सिद्ध करने की विधि क्या है? तो सिद्ध करने के लिए सर्वप्रथम आप किसी भी महीने के शुक्ल पक्ष अथवा कृष्ण पक्ष अष्टमी से चतुर्दशी तक प्रतिदिन इसका 108 बार मूल कवच का पाठ करेंगे। अपने घर में कर सकते हैं, भगवती दुर्गा के मंदिर में भी कर सकते हैं। मूल कवच का पाठ करने के समय में आपके शरीर पर वस्त्र पीला या लाल होना चाहिए, दिशा पूर्व की ओर होनी चाहिए या श्री विग्रह जो मंदिर में अगर है तो श्री विग्रह की ओर, भगवती की ओर आपका मुख होना चाहिए। घी का दो दीपक प्रज्वलित करेंगे, उसके पश्चात संकल्प लेंगे कि कवच की सिद्धि और इस कवच की कृपा से, भगवती की कृपा से संतान की प्राप्ति हेतु हम यह अनुष्ठान कर रहे हैं। और उसके पश्चात कुशा जरूर धारण करना है, याद रहे। पावित्री जो अंगूठी बनाई जाती है उसे जरूर धारण करेंगे स्त्री पुरुष दोनों को ही, जो भी इस कवच के विधान को करें। और उसके पश्चात ही संकल्प लेकर के तब आप इस कवच का जाप करेंगे।
जाप करने के लिए कमल के फूल का अथवा बेल का, बेल फल जो होता है उसका प्रयोग कर करना चाहिए। कैसे? जैसे 108 पाठ आपको करना है तो एक कमल का फूल आपके एक हाथ में रहे और 108 पाठ आप पूरा गिनती करने के लिए किसी अन्य चीज़ का प्रयोग कर सकते हैं। 108 पाठ होने तक, जाप पूरा जब तक ना हो तब तक दाहिने हाथ में वह फूल या फिर बेल का पूरा फल रहेगा, अथवा उसके सिवाय आप पानी वाला नारियल भी ले सकते हैं, लेकिन नारियल को फोड़ना नहीं है, इस बात का ध्यान रखना है। वो गोटा ही समर्पित हो जाएगा, भगवती के पास रख दिया जाएगा। पुष्प पे आप जब जाप कर लेते हैं तो वह फूल भगवती के स्थित चरणों में समर्पित कर दी जाए आपके द्वारा या फिर पंडित जी के द्वारा। यह कार्य आपको नित्य करना है। घर में अगर कर रहे हैं तो भगवती के श्री विग्रह के चरणों में समर्पित होंगी। तो इस तरीके से आप अष्टमी से चतुर्दशी तक पाठ करेंगे। अंतिम दिन स्वयं हवन करने आता है तो सूक्ष्म हवन स्वयं भगवती दुर्गा के 108 नाम से या जयंती मंगला काली जो मंत्र है, भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा, इस मंत्र से आप 108 आहुति घी और गूगल से देंगे। स्त्री हैं तो पौष्टिक हवन सामग्री क्या होती है उसका एक वीडियो चैनल पर उपलब्ध है, सर्च करके देख लीजिएगा। उन सभी हवन सामग्री को मिला के उससे हवन करेंगे। ठीक है, तंत्रोक्त विधि है तो हवन कर सकते हैं। पति पत्नी साथ में अगर करते हैं तो अति उत्तम है। अगर दोनों को इस कवच के साथ में अनुष्ठान करते हैं तो अति उत्तम है। तो पति जो है घी से आहुति करेंगे, घी और गूगल मिला के, और पत्नी जी जो है वो पौष्टिक सामग्री से या फिर अपने पति के हाथ को ही केवल स्पर्श कर देंगे। इस प्रकार से आपको यह विधान करना चाहिए। अगर इस विधान के साथ साथ आप लोग घुष्मेश्वर महादेव की एक विधि चैनल पर दी गई है, शिव जी का अभिषेक करने का विधि है, उसके साथ साथ इसको अगर करते हैं तो अति उत्तम है। तो अगर आप घुष्मेश्वर महादेव वाली विधि के साथ वंश वृद्धि कवच का अनुष्ठान करने जा रहे हैं तब आपको यह घुष्मेश्वर महादेव वाली विधि के साथ करनी है, तो उस तिथि से ही आरंभ होगी जब आप उनकी पूजा आरंभ करेंगे, जो कि महाशिवरात्रि अथवा मासिक शिवरात्रि या फिर प्रदोष से उसको आरंभ करना है। तो उसी दिन से साथ साथ में आप यह पाठ भी आरंभ करेंगे। तो उसमें जितना अभिषेक इत्यादि की जो विधि है उसको कर लेने से पहले ही आपको यह पाठ कर लेना है। ठीक है, पहले वंश वृद्धि का पाठ करेंगे, फिर भगवान शिव का अभिषेक उस विधि से करेंगे। अगर बहुत अधिक कष्ट हो तब इन दोनों को एक साथ आप सम्यक प्रयोग करते हैं, अनुष्ठान करते हैं, तो आपको शीघ्र अतिशीघ्र ही लाभ प्राप्त होगा। तो उसमें एक महीने तक या ग्यारह दिन तक यथाशक्ति उसमें जब अनुष्ठान चलेगा, साथ साथ में आप यह भी करेंगे। अंतिम दिन हवन एक साथ होगा तो उसमें घुष्मेश्वर महादेव के मंत्र से सबसे पहले आहुति पड़ेगी और उसके बाद फिर भगवती की एक सौ आठ नाम या फिर जयंती मंगला मंत्र इत्यादि से, और यह अनुष्ठान आप करेंगे इस प्रकार से पूर्ण। जब प्रथम बार अनुष्ठान कर लेते हैं, ऐसे तो मूलतः कम से कम ग्यारह सौ जप कर लेना चाहिए, उसके पश्चात इसकी प्रयोग विधि है। जब आपका यह अनुष्ठान चले और हवन हो, उस समय में एक ढक्कन लगा हुआ कलश या लोटा, उसमें शुद्ध गंगा जल भर करके रख दिया कीजिए। प्रतिदिन जब आप जाप करें तो उस आपकी वाणी से जो ऊर्जा निकल रही हो वह उसके ऊपर प्रक्षेपित हो, और जब हवन हो तो हवन का अग्नि का ताप जो है उस लोटे तक पहुंचे, इस बात का ध्यान रखें। वह अभिमंत्रित जल कैसे पीना है और कैसे प्रयोग करना है उसे हम बता देंगे। देखिए, इस कवच के प्रभाव से इस कवच का अनुष्ठान करते हैं तो किसी भी कारण से अगर वंश रुका है, वह दोष, उस दोष से छुटकारा मिलता है, वंश की वृद्धि हो जाती है। साथ ही अगर बंध्या है, बहुत लंबे समय से संतान की प्राप्ति नहीं हो रही है तो भी होती हैं। मृतवत्सा काकबंध्या है तो भी उसमें लाभ होता है, ठीक है। और जिनको कुछ मेडिकल इशू हो जाता है, जो बोलते हैं कि पुष्प जो बनने होते हैं गर्भ क्षेत्र में वो नहीं अगर बन रहे हैं, जिससे कि गर्भधारण हो ही नहीं पाता हो स्त्री के भीतर, तो उस, उसमें भी यह चीज़ लाभ देता है। अभिमंत्रित जल को पीने से, अभिमंत्रित जल या मक्खन कैसे खाना पीना है वह विधि हम बताते हैं आगे। इसके सिवाय अगर ग्रह नक्षत्र की बाधा हो, कुल का कोई दोष हो, प्रेत पिशाच का दोष हो, पितरों का दोष हो, या किसी अभिचार कर्म के कारण गर्भ में कोई दोष उत्पन्न हो गया हो, तो उससे भी छुटकारा मिलता है जब हम इस कवच का अनुष्ठान कर लेते हैं या करवा करके उसके पश्चात अभिमंत्रित चीज़ों को, जैसे इसमें रुद्राक्ष, गर्भ गौरी रुद्राक्ष जो हैं उनको इसमें अभिमंत्रित किया जाता है और उसे पहना जाता है। उसके पश्चात अभिमंत्रित कवच इसके बनते हैं, कवच का अनुष्ठान होता है, उसे भी गले में धारण किया जाता है, कमर में धारण किया जाता है स्त्री के द्वारा। तो यह सब विधान है, आप स्वयं अगर करते हैं तो उसमें भी आपको यह सब विधि कर सकते हैं। तो इससे सभी दोष खत्म हो जाते हैं, किसी भी प्रकार के दोष हो तो। और इतना ही नहीं, इस कवच का अनुष्ठान करते ही हुए जब गर्भधारण हो जाता है, उसके पश्चात भी अगर आप यह अनुष्ठान को नियमित करते रहते हैं यथाशक्ति, तो उससे गर्भ में आने वाले बालक की रक्षा होती है। जन्म होने के पश्चात भी उसके ऊपर भगवती की कृपा बनी रहती है और योगिनियों के द्वारा वह सदैव रक्षित और पोषित होता रहता है। यह कवच का प्रभाव है और कवच अपने आप में अति विशिष्ट और उत्तम कवच है। देखिए, इसमें तो यहाँ तक कहा गया है कि इसको सभी जगह प्रकाशित ही ना करें, लेकिन फिर भी ठीक है, अभी के समय इन चीज़ों की आवश्यकता है कि लोग जानें और करें जो हो, क्योंकि आवश्यकता है सनातन में इस समय। वंश वृद्धि इत्यादि रुक जाती है, अनेक प्रकार से विधर्मियों के द्वारा भी कभी विचार किया जाता है अच्छे अच्छे लोगों पर, इसलिए इस कवच का प्रकाश किया जा रहा है। आप सब इसे करें। अब इसको प्रयोग कैसे करना है, देखिए, जब आप इस कवच का अनुष्ठान एक बार कर लेंगे और उस समय जो जल को अभिमंत्रित रखेंगे, उस जल को स्त्री कब कब पिएंगी। अगर पुरुष में किसी प्रकार का दोष है, उनमें अगर किसी प्रकार शुक्र की कमी इत्यादि का दोष है, शुक्र दोष इत्यादि है, तो उन्हें प्रतिदिन सुबह नहाने धोने पूजा करने के पश्चात भगवती का प्रसाद प्राप्त करेंगे। उसके पश्चात उस जल को भी खाली पेट में पहले पी लेना है। स्त्री जो है जब ऋतु स्नाता होती हैं, यानी कि उनका मंथली साइकिल पीरियड जो है पूर्ण हो जाता है, जिस दिन बाल इत्यादि धोती हैं और प्रथम पूजन करती हैं, उस दिन से उनको वह अभिमंत्रित जल पीना है जो अनुष्ठान के समय अभिमंत्रित किए थे। और ऐसे उसके पश्चात जब वो जल पूर्ण हो जाए, समाप्त हो जाए, या आपके पास जल ना हो, रखना भूल गए हो, तब ऐसी स्थिति में प्रतिदिन कवच का पाठ तो ऐसे भी आपको करना, अनुष्ठान पूर्ण हो जाए उसके बाद प्रतिदिन कम से कम सात बार कवच का पाठ करें, सत्ताईस बार करें तो अति उत्तम है मूल कवच का, ठीक है। तो उस समय में जल रख देंगे भगवती के पास अभिमंत्रित करने के लिए और उस अभिमंत्रित जल को पीना है, स्त्री को और पुरुष को भी। विशेष करके जब ऋतु स्नाता होती हैं तो उस समय उनको अगले दिन से लगातार जल जरूर पीना है कुछ समय तक, और ऐसे लंबे समय तक पीती हैं तो बहुत अच्छा होता है। इसके सिवाय ऋतु स्नाता होने के पश्चात इस कवच से भगवती के सामने मक्खन रख दीजिए, शुद्ध देसी गाय के दूध से बना हुआ मक्खन को अगर रख देते हैं, उसको अभिमंत्रित करते हैं, थोड़ा सा बस एक चम्मच भर मक्खन चाहिए, उसको अभिमंत्रित कर दिया जाए और उसे भी अगर खाती हैं तो अवश्य जो है गर्भधारण इत्यादि होता है, ऐसा वर्णन आया है। रविवार के दिन जब कभी भी संक्रांति लगे या फिर रविवार के दिन सप्तमी पड़े, शुक्ल पक्ष की सप्तमी पड़े, तो उस दिन चूंकि यह भगवान सूर्य नारायण का विशेष दिवस है और उस दिन जो है शिव भगवान सूर्य की बहुत विशेष कृपा होती है और यह कवच उनके द्वारा ही चूंकि बताया गया है, तो इसलिए यह विधान भी है कि उनकी कृपा से गर्भधारण हो। इसलिए घर के चौखट पर, जो आपका घर का प्रमुख द्वार है, मकान का प्रमुख द्वार है, जहाँ कुल के देवी देवताओं का, पितरों का पूजन होता है, तो चौखट के पास खड़े होकर के उस अभिमंत्रित जल या अभिमंत्रित मक्खन को अगर सूर्य नारायण दिख जाए तो दिख देखते हुए उसे खाना चाहिए, पीना चाहिए। अगर ना दिखे तो बाहर जाकर पहले चौखट पर खड़ा होकर प्रणाम कर लीजिए, स्मरण कर लीजिए और उसके पश्चात बाहर जाकर दर्शन करके सूर्य नारायण का तब जो है अभिमंत्रित जल को पी लीजिए या अभिमंत्रित मक्खन को खा लीजिए। इससे भी बहुत त्वरित लाभ प्राप्त होता है। तो यह वह विधि विधान है। जब कभी भी आप इस कवच के माध्यम से और घुष्मेश्वर महादेव का जो पूरा विधान है उन सभी के माध्यम से आप अनुष्ठान करें और जब आपको लाभ प्राप्त हो जाए तो आजीवन उस आने वाले संतान को भी और आप भी सदाशिव और भगवती की भक्ति करते रहें, दूसरों का कल्याण करने का प्रयास करते रहें, उनकी भक्ति कभी छोड़े नहीं। जो देंगे अच्छा ही देंगे, धर्मयुक्त पुत्र या संतान की प्राप्ति आपको अवश्य इन सभी प्रभावों से होगी, ऐसा मेरा विश्वास है। भगवती की कृपा से सभी सुख प्राप्त हो, यह कामना करते हैं। जय मां विंध्यवासिनी, हर हर महादेव।